हेलो दोस्तों, मैं हूं अविनाश चौहान और आप लोग देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल maths India naukri wale। दोस्तों, मैं आज आप लोगों के सामने जो जो डिस्कस करने जा रहा हूं, जिस चैप्टर पे आप लोगों को जो बताने जा रहा हूं, ये जो एनालॉजी analogy test होता है, जो समानता होती है कि इसमें दो शब्द की जो समानता होती है दी रहेगी और तीसरे का जो चौथे से हमको रिलेट करना होता है, जो तीसरे का जो चौथे से क्या संबंध होगा, या दिया रहेगा तीसरे का चौथे से जो संबंध है, पहले का दिया रहेगा दूसरे से क्या होगा, तो उसमें से एक हमको फाइंड करना होता है। और चलिए जो देखते हैं जो समानता जो analogy test होता है, इसमें थोड़ा दिमाग लगाया जाता है। और इसमें जो टेस्ट होता है, ये जो टेस्ट होता है, आ, जो परीक्षण होता है तीन चीज़ों में देखने को मिलता है। जो परीक्षण है, पहला शब्द में मिलेगा, वर्ड्स जो हैं जिनको हम लोग शब्द बोलते हैं, शब्दों में समानता देखने को मिलेगी, ठीक है। दूसरे नंबर पर अल्फ़ाबेट, अल्फ़ाबेट जो वर्णमाला होती है। तीसरा है डिजिट्स, अंक, ठीक है। चौथा है डायग्राम्स, ठीक है, या इसमें फिगर भी बोलते हैं, फिगर्स भी दिए रहेंगे। जो परीक्षण का जो टेस्ट होता है चार प्रकार से हो, चार प्रकार से देखने को मिलता है। शब्दों में समानता पूछ सकता है, वर्णमाला दिया रहेगा, A B C D E F D H जो भी दिया रहेगा, डिजिट्स दिए रहेंगे, अंक दिए रहेंगे, और जो है डायग्राम जो दिया रहेगा, फिगर दिया रहेगा, चित्र दिया रहेगा। और जो भी जो एनालॉजी होती है इसमें तीन तरफ से होते हैं, मतलब कि अगर यह शब्द ए दिया है और डॉट डॉट दिया है बी, ठीक, तो ऐसे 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 बिंदी लगा देगा। इसका मतलब ये हुआ, ये जो सी है, देखिए ए संबंध है बी, ए का जो संबंध बी से है, ए का संबंध जो बी से है, तो सी का संबंध किससे होगा, सी का संबंध किससे होगा, डी से होगा। किस प्रकार से होगा वही यहाँ पे हमको निकालना होता है। यानी एनालॉजी में एक दो तीन चार, चार जो है, चार तरह के जो आकृतियाँ हैं, चार तरह के डिजिट्स हैं, या जो चार प्रकार के जो इमेजें हैं वह जो है देखने को मिलेगी, ठीक है। तो हम जो है, हम लोग जो वर्ड्स है, हम लोग ये शुरू करते हैं कि वर्ड्स में कैसे पूछा जाता है, ठीक है। क्वेश्चन आप लोगों के सामने दिख रहा होगा, क्वेश्चन पूछा भी गया है, पेट में पूछा गया है पिछली बार। पक्षी विज्ञानी का संबंध जिस प्रकार पक्षी से है तो नृविज्ञानी का संबंध इन चार ऑप्शनों में से किसमें है? देखिए जो पक्षी विज्ञानी होता है यह जो है आर्थोलो आर्निथोलॉजिस्ट होता है, ornithologist, O R N I T H O L O G I S T. इसको जो पक्षी विज्ञानी होता है, जो पक्षियों के बारे में अध्ययन करता है, और जो आदमी होता है मतलब रिसर्चर होता है, जो पक्षियों पे जो रिसर्च करता है उसको आर्निथोलॉजिस्ट बोलते हैं। यह आर्निथोलॉजिस्ट क्या है, पक्षी का जो अध्ययन करता है, जो पक्षियों के बारे में अध्ययन करता है। और जो नृविज्ञानी है यह जो है एंथ्रोपोलॉजी होता है, एंथ्रोपोलॉजिस्ट होता है, ठीक है। एंथ्रोपोलॉजिस्ट मतलब होता है साइंस ऑफ मैन, जो जो आ, हम लोग मानव पे जो हम लोग जो डिस्क जो विज्ञान होता है, मानव विज्ञान, उसके बारे में जो अध्ययन करता है उसको नृ नृविज्ञानी बोलते हैं, जो ऑप्शन सी में दिया गया है, ठीक है। इस तरह से देखिए, कहने का मतलब है कि इस तरह जो शब्द मिलेंगे आपको, इसका जो संबंध इससे रहेगा, इसका संबंध हमको यहाँ पे फाइंड करना होगा ऐसे, ठीक है। यहाँ पे डॉट दे दिया, या ऐसे भी हो सकता है कि इसका संबंध यहाँ पे दिया होगा, इसको हाइड कर देगा तो इसका यहाँ पे निकालिए, ठीक है। तो हम जो है एक दूसरे को रिलेट करके यहाँ से हम ऐसे क्वेश्चन का आंसर निकाल लेंगे, ठीक है। चलिए देखते हैं जो दूसरा क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन क्या है, अब देखिए यहाँ पे वृत्त का संबंध किससे है ये हमको निकालना है, और गोले का संबंध घन से दिया गया है। कोई एक चीज़ चाहे इधर की दी रहेगी चाहे इधर की दी रहेगी, उसी के हेल्प से एक दूसरे का आंसर निकालेंगे। जैसे गोला है, जैसे गोला ऐसे भी हो सकता है, गोले का संबंध क्या है, ये जो क्यूब में बदल गया है, क्यूब में, ठीक है। उसी प्रकार वृत्त क्या हो जाएगा, देखिए ये जो घनाकार हो गया है, इसमें छः ऐसे छः भुजाएं हो गई हैं, छः भुजाएं हो गई हैं, तो जो छः भुजाएं जो क्यूब बन जाता है, गोला जो है क्यूब बन गया। उसी प्रकार वृत्त क्या बनेगा, ये जो कार्नर्स हैं किनारे, ये तो होगा नहीं, रेडियस त्रिज्या होगी ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, रिंग्स जो है ये भी नहीं होगा, स्क्वायर, ये जो स्क्वायर होता है जो वृत्त होता है, ये देखिए ये वाला होगा डी वाला, ठीक है।
तो इस तरह से देखेंगे कि जो शब्दों में जो दिया गया है, शब्दों के, शब्दों वाला बहुत आसान होता है। आ, आपका जो कॉमन सेंस जो है इसमें जो है लगाना पड़ेगा आपको। आ, वर्ड अल्फ़ाबेटिकल जो है, जो शब्द दिए गए हैं अल्फ़ाबेटिकल, एक चीज़ और है जो हम अल्फ़ाबेटिकल के लिए क्या होता है, अल्फ़ाबेटिकल जो क्वेश्चन जो दिया रहेगा उसको हल करने के लिए, जैसे ए है, बी है, सी है, डी है, ई है, एफ है, जी है, इसी तरह जो भी है। अब देखेंगे एक चीज़ हमको याद करनी पड़ेगी, ये तो बहुत ज़रूरी है, कंपलसरी है, आपको याद करना ही पड़ेगा। ए जो है अल्फ़ाबेटिकल पोजीशन में है, A B C D E F G H Z तक होते हैं, छब्बीस जो वर्ड हैं, और जो छब्बीस जो अल्फ़ाबेटिकल जो शब्द हैं, जैसे ए है, ए का पोजीशन क्या है, एक नंबर पे, बी जो है दो नंबर पे है, ये जो दो नंबर पे, सी तीन नंबर पे है, डी चार नंबर पे है, ई जो है पाँच नंबर पे है, ठीक है। ये आपको याद करना ही पड़ेगा। एक तरह से देखेंगे कि जो याद करने का जो शॉर्टकट तरीका होता है, अगर हम इसको इस तरह से करें, E J O T Y, E जो टी, ठीक है। ई क्या होता है, पाँच पे होता है, ये दस पे होता है, ये पंद्रह पे होता है, ये बीस पे होता है, ये पच्चीस पे होता है। अगर हम इजोटी को इस तरह से याद कर लेते हैं तो पाँच दस पंद्रह बीस पच्चीस, ठीक है, ये जो है याद रहेगा। तो इससे ये पता चल जाएगा कि जो ओ है, पी, ओ और टी के बीच में O P Q R S T, तो जो है जल्दीबाजी होगी कि अगर मान लीजिए क्यू का पूछ लिया जाए, क्यू का क्या, क्यू का जो प्लेसिंग स्थान है, प्लेसिंग जो वर्णमाला में जिस स्थान पर रहता है, किस पे होता है, सेवनटीन पे होता है, ठीक है। यहाँ पे देखिए पी हो गया, क्यू हो गया, आर हो गया, एस हो गया। हम ओ को याद किए रहेंगे, अगर ये पंद्रह नंबर पे है तो पी का ओ के बाद क्या आएगा, पी, ये सोलह सत्रह अठारह उन्नीस, ठीक है। टी है, अगर टी का हमको पता रहेगा बीस नंबर पे है, टी के बाद क्या आता है, यू आता है, वी आता है, डब्ल्यू आता है, एक्स आता है, तब वाई आता है, ठीक है। इस तरह जो शॉर्टकट एक तरह से है कि ई जो टी ऐसे रखने का जो याद कर, जो याद करने का जो शॉर्टकट तरीका है, हम लोग जो है इस पर अगर इसको जो लोग नए हैं और जो लोग पहले से पढ़ रहे हैं, जिनको आइडिया है उनके लिए कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जो नए हैं ये जो है ये लोग इस तरह से इसको थोड़ा सा आप लोग दिमाग में बैठा सकते हैं, ठीक है। चलिए जो क्वेश्चन है अगला देखते हैं हम लोग, इसी पे हैं।
और इस तरह की जो अल्फ़ाबेटिकल है, जो अल्फ़ाबेटिकल क्वेश्चन जो है इस तरह से पूछे जाएंगे, या इसमें एक भी पोजीशन जैसे यहाँ पे एक, दो दिए दे सकता है, तीन दे सकता है, चार दे सकता है, पाँच भी दे सकता है, ठीक है। इसका संबंध इससे है, इसका संबंध किसके है, यही हमको यहाँ पे फाइंड करना है, ठीक है। इसका संबंध इससे है और यहाँ पे डॉट डॉट जो है सेमी कोलन दो बार लगा है, एफ का संबंध किससे है ये हमको निकालना है। तो हम देखिए इसको हम इसमें रिलेट करेंगे, क्या कर रिलेट करेंगे, टी का जो संबंध है इससे है, इसका इससे है, इसका इससे है, इसका इससे है, इसका इससे है, ठीक है। कभी आ, ऐसे भी हो सकता है, यहाँ पे जो है दिमाग लगाने की वाली बात है, तो टी का संबंध इससे है, या टी को यहाँ भी रख सकता है, इसको यहाँ रख सकता है, इसको यहाँ पे कांस्टेंट भी कर सकता है, कुछ भी कर सकता है। हम इसको टेस्ट करेंगे कि कैसे इसको, देखिए टी की जो पोजीशन होती है यहाँ पे कितनी होती है बीस, यू की कितनी होती है, यू की इक्कीस होती है, और यस की जो है उन्नीस होती है। ये आप लोग रट लीजिएगा, आपको रटना ही पड़ेगा। यू भी भी की होती है बाईस, डब्लू की होती है तेईस, यू की होती है इक्कीस। देखिए बीस है, बीस में क्या दे दिया, प्लस दो जोड़ दिया, बीस प्लस दो कितना हो गया बाईस। उसी तरह इक्कीस में जोड़ दिया प्लस दो कितना हो गया तेईस, और उन्नीस में प्लस दो जोड़ दिया। हम उसी प्रकार इसमें कर देंगे। यह है, यहाँ पे इसमें हम दो जोड़ देंगे, ठीक, दो जोड़ देंगे। यह कितनी होती है, एफ किस नंबर पे होता है, छः नंबर पे होता है। ई एफ यहाँ पे छः है, छः दो जोड़ गया कितना हो गया आठ। यहाँ भी दो जोड़ेंगे, जी होता है सात नंबर पे, सात दो नौ। ई होता है पाँच नंबर पे, यहाँ पे प्लस टू कर देंगे, पाँच दो हो गया सात। तो जो आठ नंबर पे होता है यह होता है एच, और नौ नंबर पे आई और जी, जो सेवन होता है जी होता है, H I J, H I J जो इसमें दिया गया है, ठीक है। ऐसे ही इसको प्रैक्टिस करेंगे तो प्रैक्टिस करेंगे तो यह जो है बहुत आसानी से आ जाएगा। यह कोई बड़ी बात नहीं है कि नहीं हमने नहीं पढ़ा है तो इसको नहीं कर पाएंगे, ठीक है। मैं जो बता रहा हूँ आप लोग को, जिस तरह से आप लोग उस पर फॉलो करिए, ये सब रीजनिंग कोई दम नहीं होता, रीजनिंग बहुत बढ़िया बन जाती, बहुत बढ़िया बनती है, <clears throat> ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। प्रकार का आपको क्वेश्चन देखिए तो आप इसको मानिए, ये है बी के बाद क्या दिया गया है, इसको पकड़ लीजिए। बी का मतलब होता है दो, बी का मतलब होता है दो, एक, तीन, पाँच, ठीक, दो, एक, तीन, पाँच। तो जो इसका मतलब दिया है, बी का मतलब ओ, ओ का मतलब होता है पंद्रह, एन का मतलब होता है चौदह, पी का मतलब होता है सोलह, आर का मतलब होता है अट्ठारह, ठीक, आप ऐसे लिख लीजिए। इसको क्वेश्चन पेपर में दिया रहेगा, हमको तो उससे मतलब होता नहीं, हमको सिर्फ टिक मारना होता है। हमको डायरेक्ट ये लिखेंगे, ये जो डायरेक्ट लिखेंगे इस तरह से डायरेक्ट लिखेंगे, दो एक तीन पाँच, इसका संबंध ये है, ये ऐसे ऐसे है। इसमें देखेंगे कि दो का पंद्रह हो गया, एक का चौदह हो गया, इसमें प्लस तेरह जोड़ रहा है, हर जगह तेरह जोड़ रहा है, प्लस तेरह हर जगह जोड़ रहा है। ठीक, आप इसको तुरंत लिखिए। यहाँ पे जे का मतलब होता है यहाँ पे दस, आई का मतलब होता है ए आई है, नौ होता है ए ग्यारह होता है, एम जो है तेरह होता है, एल बारह होता है, एम तेरह। इसमें प्लस ते आप भी तेरह जोड़ दीजिए, तो दस इसमें तेरह जोड़ेंगे तो इसमें हो जाएगा तेईस, तेरह नौ तीन बाईस, चौबीस हो गया, आ, तेरह दूना छब्बीस हो गया। ठीक है, जब तेरह तेरह सब में जोड़ेंगे, यहाँ भी प्लस तेरह जोड़िए, यहाँ भी प्लस तेरह, यहाँ भी प्लस तेरह, ऐसे करेंगे, इसमें तेरह तेईस नौ तीन बारह बाईस तेरह एक चौबीस ए। आज देखिए तेईस जो होता है एक्स होता है, यू वी डब्लू होता है। डब्लू आपको पता होना चाहिए, जो अभी आप प्रैक्टिस कर लेंगे आप लोग तो आप लोगों का जो है सब सही हो जाएगा। बाईस जो होता है यू वी होता है, बी होता है, चौबीस जो है एक्स होता है, ये जो है यानी एक्स भी नहीं W V X Z, W V X Z किस में दिया है, सी वाले में दिया गया है। डब्लू वी एक्स जेड जो है सी वाले में दिया गया है। सी वाला आंसर जो है यहाँ पे जो सी वाला आंसर है ये सही। एक ही जो अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ क्या कहता है कि के ई ए सी एक दिया गया है, वह अल्फाबेटिकल जो है। अब देखिए यहाँ पे ए सी था, दो दो का जोड़ा एक तरह से दिख रहा है। जो भी है सेटिंग करनी होती है, इसमें सेटिंग करनी है, जो सेटिंग कर लिया वही रीजनिंग में पास हो गया। ठीक है, आपको दिमाग लगाना है, दौड़ाना है, कैसे सेट करेंगे। यहाँ पे ए सी है, यहाँ पे सी ए है, ठीक, यहाँ पे के ई है, इसको ई के कर दिया है, लास्ट में कर दिया है, यानी शुरू के दो वर्ड क्या किया है, इसको उल्टा है और इसको लास्ट में कर दिया है। जो लास्ट के दो वर्ड थे उसको उल्टा है, पहले कर दिया। ठीक है, ये जो है दो है, ये जो है ऐसे है एक्स जी, इसको उल्टा करिए तो क्या हो जाएगा जी एक्स, लेकिन इसको लास्ट में ले जाइए, क्या हो जाएगा जी एक्स लास्ट में ये। अब जो है एम एफ है, इसको उल्टा करिए तो एफ एम होगा, इसको पहले कर लीजिए एफ एम, ये देखिए उत्तर मिल गया F M G X. F M G X किस में दिया है भाई, एफ एम जी एक्स दिया है बी वाले में। एफ एम जी एक्स किस में दिया है, बी वाले में। ये हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है।
अगला क्वेश्चन इस तरह से दिया गया है जो अभी हम लोगों ने क्या क्या पढ़ा? पढ़ा हमने जो शब्द दिए गए होते हैं, शब्दों को कैसे रिलेट करते हैं। फिर इसके बाद हम लोगों ने पढ़ा ये अल्फ़ाबेटिकल जो है वर्ड, जो शब्द हैं उसको हम लोग पढ़ा। अब जो हम लोग डिजिट पढ़ेंगे, डिजिट में कैसे क्या होता है, जो देखिए इसका संबंध इससे है, इसका हमको यहाँ पे निकालना होता है, ठीक है। ये देखिए तीन, इसको ध्यान से देखिए, ये तीन का क्यूब है। क्यूब तो जो अभी देखिए आप लोगों का जो वर्ग है कुछ बीस पच्चीस तीस तक तो रट ही लीजिए, क्योंकि जो वर्गों का भी खेला होता है इसमें, ठीक है। Reasoning में ये जो एनालॉजी है, अब हर जगह भी कहीं जो जो मैंने एक बार बोला था आप लोगों को, जो स्क्वायर होता है, जो अंकों के जो स्क्वायर है उनको आप लोग पढ़ लीजिएगा। यहाँ पे देखिए तीन का क्यूब है, इसको हम तीन कैसे बोलेंगे, तीन का क्यूब है, ये पाँच का क्यूब है, तीन दो पाँच, तीन दो पाँच। अब देखिए यह चार का क्यूब है, तीन में दो जोड़े थे पाँच, उसी पर चार में दो जोड़ेंगे कितना हो जाएगा छः, छः का क्यूब। छः गुणे छः का क्यूब मतलब छः गुणे छः गुणे छः, जो छठिया के छत्तीस गुणे छः जो दो सौ सोलह होता है, ऑप्शन सी में दिया गया है, ठीक है। ऐसे हमको इसको रिलेट करेंगे, ठीक है। बहुत बहुत सिंपल था कि क्वेश्चन है चौबीस का जो संबंध है एक सौ छब्बीस से दिया गया है, अड़तालीस का किससे होगा, अड़तालीस का किससे होगा। इसमें थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे आप लोग कि <clears throat> दिमाग ये भी लगा सकते हैं, कई प्रकार से दिमाग लगाइए कि इसको हल कैसे करेंगे। अच्छा इसमें देखिए छः से भी कट जा रहा है, छः से भी कट जा रहा है, छः चौको चौबीस, छः दूनी बारह, छः कम छः, यानी चार संबंध इक्कीस का अनुपात है, चार संबंध इक्कीस का अनुपात है। एक तरह से दिमाग लगा रहे हैं हम लोग। इसको काटिए बारह चौको अड़तालीस और इसमें भी इक्कीस हुआ तो बारह एक कम जो है बारह, बारह दूना चौबीस एक पच्चीस, दो सौ बावन हो गया। इसमें एक चीज़ देख लीजिए, चौबीस का संबंध अगर एक सौ छब्बीस से है तो अड़तालीस का संबंध दो सौ बावन से होगा, क्योंकि यहाँ भी इक्कीस एक तरह से है। देखिए चार संबंध सात का अनुपात, इक्कीस का अनुपात है, चार संबंध इक्कीस का अनुपात है, बारह एक कम बारह, अब बारह दूना चौबीस एक पच्चीस, यानी एक तरह से देखा जाए तो यह इसमें क्वेश्चन बन सकता है, ये वाला जो है इस तरह का संबंध ला सकता है, ठीक है। दो सौ बावन है इसमें, कहीं नहीं है, नहीं है ना, चलिए ठीक है, इसको हम मिटा देते हैं, दूसरे तरफ से सोचते हैं इसको, दूसरे तरह से सोच, सोच अब देखिए सोच हम बदलेंगे, फिर जो इसमें क्या सोच ही तो है, जितना बढ़िया सोच लीजिए आंसर टिक मार दीजिए। कभी काल ऐसा होता है एग्जाम में कि ये जो दो सौ बावन है यहीं पे दे देगा दो सौ बावन, यहीं पे देगा दो सौ बावन। दो सौ बावन जब दे दिया तो आप जो है अगर इस कंसेप्ट लगाते हैं कि बारह चौको अड़तालीस, बारह दूना चौक इसमें इक्कीस का संबंध है, यहाँ भी इक्कीस का संबंध है, हमने ये टिक मार दिया, ठीक। चलिए हमने इसको एक टिक मार दिया, ठीक। लेकिन अगर मान लीजिए इसको हम मिटाते हैं, आयोग ने अगर किसी दूसरे क्वेश्चन को ये सेटिंग कर दिया है कि नहीं दूसरे हिसाब से अगर इसको लगाते हैं तो ये आता है, तो कन्फ्यूजन होता है परीक्षा में, ये भी सही हो जाता है, ये भी सही हो जाता है, दोनों परिस्थितियों में हम जो है हम लोगों ने ऐसा बहुत कुछ देखा है एग्जाम में। तो उसमें क्या होता है, फिर आपत्ति होती है, अनापत्ति होती है, तो बोर्ड क्या करता है, जो आयोग क्या करता है, इसको फुल मार्क्स कर देता है। इसमें जो निगेटिविटी होती है Reasoning में कहीं कहीं ये भी देखने को मिल जाती है। चलिए ठीक है, इस इसके पहले तो क्या था, यहाँ पे हम इसको देखते हैं दूसरे हिसाब से, जो इसमें था 240 था, 240 था। अब देखिए इसमें दो सौ बावन नहीं है, ये दो सौ बावन नहीं है, अब इसको दूसरे हिसाब से लगाते हैं, ठीक है, फिर ट्राई करते हैं। ये देखिए किसका स्क्वायर है, पाँच का स्क्वायर है, पाँच का स्क्वायर है, इसमें से एक घटा दिए तो पच्चीस में से एक घटा, पच्चीस में से एक घटा कितना हो गया, चौबीस, ठीक। इसको क्या करिए, पाँच का इस आ, इसमें पाँच का वर्ग एक पच्चीस, पच्चीस गुणे पाँच, एक सौ पच्चीस प्लस एक, एक सौ पच्चीस प्लस एक करिए, होना गया एक सौ पच्चीस एक छब्बीस और वर्ग में से घटा दी। इसका मतलब ये हुआ यहाँ पे सात का वर्ग करिए माइनस कर दिए, यानी उनचास माइनस एक करिए अड़तालीस आ गया, ठीक। यहाँ पे पाँच का स्क्वायर करके एक घटाए थे, पाँच का क्यूब करके एक जोड़े हैं, उसी प्रकार सात है तो सात का क्यूब करेंगे इसमें एक जोड़ देंगे। सात का क्यूब क्या होता है, सात सत्ते उनचास, उनचास गुणे सात, उनचास गुणे सात, सात नौ तिरसठ के तीन और सात चौको अट्ठाईस, दो तीस चार चौंतीस, तीन सौ तिरालीस हो गया। तीन सौ तिरालीस प्लस एक तीन सौ चौवालीस हो गया, तीन सौ चौवालीस हो गया, जो ऑप्शन सी में दिया गया है। इस तरह से देखेंगे जो अभी जो पहले वाला एग्जाम्पल एग्जाम्पल था वो भी सही था, एक जगह से ये भी सही है, तो इसमें जो ऑप्शन दिया गया है सी दिया गया है, हम सी को भी नोट कर लेंगे, ठीक है। तीन सौ साठ, तीन सौ आगे वाला क्वेश्चन इस प्रकार से है, एक सौ बाईस का संबंध एक सौ सत्तर से है, दो सौ नब्बे का संबंध किससे होगा, ठीक है। फटाफट इसको लगाते हैं। ये देखिए दिमाग में कुछ ऐसा सोचिए जिसका वर्ग करिए या वर्ग करके उसमें से घटाइए या उसका दूना करिए, त्रिगुना करिए, कुछ भी करिए। ये देखिए किसके समकक्ष है, किसी का वर्ग करिए, ग्यारह का वर्ग कितना होता है एक सौ, यह जो है ग्यारह का वर्ग प्लस एक है, ग्यारह का वर्ग होता है एक सौ इक्कीस प्लस एक, ये हो गया एक सौ बाईस। इसकी सेटिंग तो हो गई।
इसका देखते हैं, तेरह का वर्ग, तेरह का वर्ग प्लस वन, तेरह का वर्ग कितना आता है एक सौ उनहत्तर प्लस वन, ये हो गया एक सौ सत्तर। यहाँ पे ग्यारह है, यहाँ पे तेरह है, यहाँ पे ग्यारह है, यहाँ पे दो बढ़ा के तेरह, इसी को इसको देखते हैं। यह जो है सत्रह का वर्ग है प्लस एक, सत्रह का वर्ग होता है दो सौ नवासी प्लस एक हो गया दो सौ नब्बे। यहाँ पे ग्यारह था, यहाँ पे तेरह है, यहाँ पे सत्रह है, दो उन्नीस करिए, यानी उन्नीस का वर्ग प्लस एक, उन्नीस का वर्ग कितना होता है तीन सौ इकसठ प्लस एक होता है तीन सौ, ये हो जाएगा बासठ। तीन सौ बासठ किसमें है, जो ऑप्शन डी में दिया गया है, ठीक है। इस तरह से सोचेंगे, दिमाग लगाएंगे, दौड़ाएंगे, तभी जो है डिजिट्स वाले बनते हैं। डिजिट्स का तो बहुत इंपॉर्टेंट है, एक तरह का तो आ ही जाता है, ठीक है। ये जो दूसरे टाइप का क्वेश्चन है, जो ये बड़ी संख्या दी गई है और जो है यहाँ पे क्या होगा, ग्यारह पाँच सौ उनतीस का संबंध बहत्तर एक सौ पैंतीस से है, तेईस छः सौ सत्तासी का संबंध इससे। जब बड़ी संख्या आ जाए तो कोई घबराने की जरूरत नहीं है, हो सकता है इसमें से इसको घटा दें या इसमें से इसको घटा दें, तो इसका जो डिफरेंस है जो यहाँ पे होगा वही डिफरेंस यहाँ भी हो सकता है, ठीक है। एक चीज़ और है, कभी काल ये होता है ना कि इसमें जो है इसका हम योग करते हैं, नौ है, नौ में दो जोड़िए, नौ दो ग्यारह, ग्यारह पाँच सोलह, सोलह दो अट्ठारह, यानी जो ये जो डिजिट डिजिट्स हैं उनके जो योग है उनका योग कितना हो गया अट्ठारह। यहाँ भी थोड़ा ट्राई करते हैं, सात दो नौ एक दस तीन तेरह पाँच अट्ठारह। इसका मतलब ये हुआ ये इनका संबंध जो जो इनके अंकों का योग है इसके अंकों के योग के बराबर है। तो हम इसके अंकों का योग निकालते हैं, कितना आता है तीन दो पाँच छः पाँच ग्यारह आठ उन्नीस एक बीस छः छब्बीस हो गया, छब्बीस है। अब हमको इसमें ढूंढना है किसका छब्बीस है, ठीक है, क्योंकि जो अट्ठारह जो पहला था दूसरा वाला भी अट्ठारह आया था, तो तीसरा वाला छब्बीस है तो चौथा वाला भी छब्बीस होगा ना। तो ढूंढते हैं, ये नौ तीन सत्ताईस हो गया, यहीं पे ये तो पहले ही कट गया, छब्बीस ज़्यादा नहीं होना चाहिए। सात चार ग्यारह दो तेरह, तेरह छः उन्नीस एक बीस हो गया, ये भी नहीं हुआ। इसको देखते हैं, दो एक तीन नौ तीन बारह छः अट्ठारह अट्ठारह आठ छब्बीस, ये जो है इसमें छब्बीस है, ये वाला ऑप्शन हम मार के निकल लेंगे, ये ऑलरेडी गलत हो जाएगा, ठीक है। <clears throat> आप लोगों के सामने जो फिगर दिख रहा है, कह रहा है नीचे दी गई आकृतियों के समान पैटर्न का पालन करने वाले विकल्प का चयन करें। ए बी सी डी चार ऑप्शन आप लोगों को दिख रहे होंगे, क्वेश्चन भी दिख रहा होगा। ये क्वेश्चन का जो मेन थीम है, कह रहा है क्वेश्चन यही दिखा रहा है, इसमें आपको क्या दिख रहा है, यही कह रहा है ना, क्वेश्चन में आपको क्या दिख रहा है। हम ये देख रहे हैं कोई आकृति है, उसके बीच में ऐसे लाइनें हैं, लाइनें हैं, ये जो है तो हर जगह कॉमन है, हम तो कॉमन ही ढूंढते हैं ना, जो सब में मिल जाए वही तो होता है कॉमन। इसमें जो है जो ऑप्शन दिए गए हैं, ऑप्शन में देखिए त्रिभुज दिया है, जो ए वाला है त्रिभुज है, ऐसे दिया गया है, इसमें ऐसे फाड़ा है, ठीक है, ये गलत है। इसमें बी वाले में देखिए, देखिए यह जो है इसको अगर ऐसे फाड़ता, ऐसे फाड़ता तो ये सही हो जाता, लेकिन जो है यह बीचों बीच नहीं फाड़ा है, इसको ऐसे फाड़ा है, ठीक है। इसमें क्या है, बीच में फाड़ने से इधर की आकृति इसकी आकृति के बराबर हो गई है, यानी पूरा आधा इधर आधा इधर आधा इधर। उसी तरह यह जो फाड़ा गया है ये तो हो ही नहीं पाएगा, अगर इसको फाड़ता तो सही रहता, ठीक है। बी वाले में देखिए क्या दिया गया है, इसमें दो बार फाड़ा गया है, वो तो हो ही गया नहीं। सी वाला जो है इसमें हमको सी वाला सही है, ठीक है, क्योंकि डी वाला भी जो फाड़ा गया है वो बेकार है, ठीक है। जो अगला क्वेश्चन है इस तरह का डायग्राम दिया गया है, कह रहा है कि जो इसका जो संबंध है इससे है, इसको सोचेंगे हम लोग, क्या सोचेंगे, ये जो पहला वाला फिगर था ऐसे था, ऐसे था, ठीक। इसमें क्या किया, इसको ऊपर वाले पकड़ को ऐसे उलट दिया, जब उलट दिया तो ये फिगर बन गया, ये वाला, ठीक। इसमें सोचा है जो नीचे का था इसको ऐसे पकड़ा, ऐसे उलट दिया, उलट का तो ये जो ऊपर चला गया इधर से, ठीक है। उसी तरह इसमें सोचेंगे, इसमें जो है यहाँ पे है, ठीक, ये बीच में कटा है, यानी जो नीचे का है इस तरह से है, ठीक, ये वाला, ये वाला है, ये जो बीच वाला कटा है इसको पकड़ के उलट दीजिए, तो जब उलटेंगे तो ऊपर ऐसे चला गया ये वाला, ठीक। यहाँ से पकड़िए इसको, यहाँ से, यहाँ से पकड़िए इसको, यहाँ से, ऐसे उठाइए उलट दीजिए, तो जो जब पहला जब उठाएंगे तो ये यहाँ से इतना तो बचा रहेगा, ये वाला उलट देंगे तो ऐसे हो जाएगा। ये वाला फिगर है, किसमें दिया है, सी वाले में दिया है, ये सी वाला सही है, ये सही है, ठीक है। सोचिए, दिमाग दौड़ाइए, रीजनिंग यही होती है, ठीक है। और क्वेश्चन में कोई ज़्यादा दम नहीं है, प्रैक्टिस करेंगे, प्रैक्टिस में जो है आपको मैं बता रहा हूँ किस तरह से करना है। प्रैक्टिस सेट ले लीजिए, प्रैक्टिस सेट में फ़ायदा रहेगा आप लोगों को, क्वेश्चन ज़्यादा मिलेंगे। हम जो है हर प्रकार के जो क्वेश्चन को समावेश कर रहा हूँ कि किस तरह से क्वेश्चन आते हैं, इनको कैसे हल करते हैं, कैसे दिमाग दौड़ाएंगे, बाकी आप लोगों के प्रैक्टिस पर भी डिपेंड करता है। देखिए दोस्तों, जो एक क्वेश्चन दिया गया है इस तरह से है, ठीक है। कह रहा है यहाँ पे चौथी आकृति, यानी इसका संबंध इससे है तो इसका इससे होना चाहिए, यही तो रिलेट करना है हमको। इस फिगर में देखेंगे ये जो पंचभुज है, ठीक, यह जो है ऊपर की तरफ था ऐसे, इसका जो नोक है ऊपर की तरफ है, लेकिन इसमें क्या है नीचे की तरफ हो गया है, यानी 180 डिग्री जो है घूम गया है, 180 डिग्री घूम गया है, पहले इधर था अब इधर हो गया, ठीक है। उसी प्रकार ये जो फिगर है इसमें देखेंगे कि जो ये जो है ऊपर की तरफ है तो ये हो जाएगा नीचे की तरफ ऐसे, ऐसे नीचे की तरफ होगा तो जैसे ही नीचे की तरफ होगा तो जो चार ऑप्शन दिए गए इसमें से ढूंढेंगे कौन सा है। देखिए जो ऊपर है ए बी सी डी, तो जो नीचे की तरफ है बी और डी में दिख रहा होगा, बी और डी में। अब हमारे पास सिर्फ दो ऑप्शन हैं, बी और डी, ठीक है। ऐसे भी ट्रिक लगाइए कि कम समय में कैसे हल करते हैं थोड़ा सा आप लोग। तो अब देखिए यह जो है त्रिभुज है, पहले यहाँ पे था, यह चला गया यहाँ पे, ठीक, यानी यहाँ पे जाके उल्टा हो गया है। पहले ऐसे था 180 डिग्री में, यहाँ पे, यहाँ पे जाके ऐसे उल्टा हो गया है। तो जो यहाँ पे जो ये है एरो है, यहाँ पे कहाँ चला जाएगा, यहाँ पे जाएगा, ठीक। लेकिन नीचे, जब नीचे आएगा, जब नीचे आएगा तो कौन सा इसमें फिगर मिल गया, यहाँ पे देखिए जो बी वाला फिगर है, ये पंचभुज है ना, पंचभुज है, ये पंचभुज है, यहाँ पे मिल गया बी वाला, यहाँ पे जो बी वाला मिल गया ये वाला बी वाला, तो बी सही हो जाएगा। यहाँ पे क्या हो जाएगा, बी सही हो जाएगा, ठीक है। नॉर्थ होता है, साउथ है, कह रहा है दक्षिण का मतलब उत्तर पश्चिम, ये दक्षिण है, ठीक। हम यहाँ थे, हम उत्तर पश्चिम में चले गए, उत्तर और पश्चिम, उत्तर और पश्चिम में हम इस डिग्री पे चले गए। ये तो कहने का मतलब है, इसका मतलब ये हो गया। हम देखेंगे यहाँ से हमने कितना रोटेट किया, ये होता है 90 डिग्री, ये कितना होता है 90 प्लस ये होता है, इसका जो आधा हुआ है ये 45 हुआ, तो यानी ये हो गया 90, ये हो गया 45, ठीक है। तो जो ये पूरा कोण है कितना हो जाएगा, 90 प्लस 45 डिग्री को हो गया 135 डिग्री, ठीक है। यानी यहाँ से लेके यहाँ तक कितना हो गया 135 डिग्री। अब कह रहा है हम पश्चिम में हैं, पश्चिम कहाँ भैया, ये वाला है, पश्चिम तो ये है ना, यहाँ से ऐसे जाएंगे एक सौ, ये देखिए ये कितना हो गया 90, हमने 90 था पहले चला फिर 45। उसी तरह पश्चिम हम यहाँ पे हैं तो यहाँ से ये वाली दूरी कितनी, ये कितना हो गया 90 डिग्री हो गया, तो हम चलेंगे 90 डिग्री प्लस 45 डिग्री और चलेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे ये जो है ऐसे घूम रहे हैं ना, हम यहाँ पे थे ऐसे, हम क्लॉक वाइज में घूमे, 90 घूमे प्लस 45 घूमे। उसी प्रकार हम अगर यहाँ पे हैं पहले 90 घूमेंगे फिर 45 घूमेंगे, ये वाला 45, तो हम चले आए ये वाली जो कोण है यहाँ पे। अब ये जो दिशा हमारी है ये कौन सी है, ये उत्तर है, ये पूर्व है, उत्तर पूर्व किस में दिया है, बी वाले में दिया है। जो बी वाला ऑप्शन है वो हमारा सही हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से देखा कि हम लोगों ने जो एनालॉजी था, रिलेशनशिप Analogy Test था, क्या है, कहाँ कहाँ संबंध है, शब्दों में संबंध होता है। जो हम लोग अभी शुरू में जो क्वेश्चन पढ़े थे उसमें हम लोग देखेंगे कि किस तरह से हम लोगों ने उसको हल किया था। दूसरा जो था वर्णमाला पे आधारित था, A B C D E F G H पे। वर्णमाला में आप लोग जो उनकी ए की वैल्यू क्या है, वन है, बी की वैल्यू टू है, सब आपको रट लीजिए। इजोटी वाला जो फार्मूला हमने आपको बताया है पाँच दस पंद्रह बीस पच्चीस वाला, वो बहुत मदद करेगा आप लोगों का। तो ठीक है, जो तीसरा था आ, हम लोगों ने देखा डिजिट्स पे थे, अंक पे थे, अंक में कितना हम लोग दिमाग लगा लिए, कैसे कैसे हल किए उस पर था। फिर जो फिगर्स जो होते हैं, फिगर्स और <clears throat> figures भी हम लोगों ने क्वेश्चन देखे। तो इस तरह से ये ऐसा ही होता है कि जो एनालॉजी होती है एक दूसरे से संबंधित होती है, पहला दूसरे से, तीसरा चौथे से, या तीसरा चौथा दिया रहेगा, पहला दूसरा निकालना होगा, ठीक है। तो तीन दिए रहेंगे उसमें से एक निकालना होता है। तो ये था आज का वीडियो जो हमारा एनालॉजी पे था, और मैंने जो है हर प्रकार के क्वेश्चन आप टच करने की कोशिश की है, ठीक है। तो दोस्तों मिलते हैं फिर किसी और चैप्टर में किसी एक नए अध्याय के साथ, एक नए जोश के साथ। तो तब तक के लिए धन्यवाद। और हाँ, जो लोग इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और भी लोगों को जोड़ लीजिए। ये जो रीजनिंग का बैच चल रहा है यह जो है भी कंटिन्यू चलता रहेगा जब तक रीजनिंग पूरी ख़त्म नहीं हो जाती, ठीक है। तो आप लोग वीडियो में बने रहिएगा और जो चैनल पे ऐसे ही देखते रहिए, बने रहिए। धन्यवाद, जय हिंद।